नवंबर 2021 अच्छा व महत्वपूर्ण महीना है। देखिए, यह दिवाली का महीना है। साथ ही इसी महीने में 21 नवंबर को बृहस्पति अपनी नीच राशि से निकलकर कुंभ राशि में चले जाएंगे, तो सबके लिए अच्छा परिणाम होगा। तो इस महीने में 12 राशियों का क्या फल होगा, आप पर क्या प्रभाव पड़ेगा, यह इस वीडियो में मैं विस्तार से बताऊंगा, तो कृपया वीडियो अंत तक देखते रहिए। ओम नमः शिवाय, मैं अंशुमान आपका स्वागत करता हूं। नवंबर 2021 के महीने में तीन ही ग्रह अपनी राशि परिवर्तित कर रहे हैं, लेकिन इसका प्रभाव बहुत दूरगामी पड़ेगा। सबसे पहले तो दिवाली का महीना, इसलिए यह एक अच्छा महीना कहा जा सकता है। सबके लिए माँ लक्ष्मी कृपा करें, ऐसी मेरी प्रार्थना है। दिवाली धनतेरस 2021 के क्या शुभ मुहूर्त, पूजा विधि और उपाय हैं, उस पर मैंने एक वीडियो बनाया है जिसका लिंक अभी आप स्क्रीनशॉट पर देख रहे होंगे। जब यह वीडियो समाप्त होगा आपको वीडियो स्क्रीन के अंत पर ही दिख जाएगा, आप उसे देख सकते हैं। अब इस महीने में क्या महत्वपूर्ण ग्रह परिवर्तन होने वाले हैं, देखिए। सूर्य अपनी राशि 16 तारीख को बदल लेंगे, बुध भी 21 तारीख को अपनी राशि बदल लेंगे और बृहस्पति भी 21 तारीख को अपनी राशि बदल लेंगे। बृहस्पति अपनी नीच राशि से निकलकर अपनी अच्छी राशि कुंभ में चले जाएंगे। कुछ लोग कुंभ में बृहस्पति के जाने को कर्क जैसा परिणाम देने वाला मानते हैं, यानी बृहस्पति कुंभ राशि में अपनी उच्च राशि कर्क जैसा परिणाम देते हैं। बृहस्पति कुंभ राशि में जाने पर क्या परिणाम देंगे, इस पर भी मैंने एक वीडियो बनाया है जिसका भी आप स्क्रीनशॉट देख रहे होंगे। वह वीडियो भी इस वीडियो के अंत में मैं आपको दे दूंगा, उसे चाहे तो देख सकते हैं। तो अच्छे परिणाम हो रहे हैं 12 राशियों के लिए, क्या अच्छे रिजल्ट आएंगे इस पर इस वीडियो में मैं आपको विस्तार से बताऊंगा। तो सभी 12 राशियों का राशिफल शुरू करने से पहले अगर आपको मेरा वीडियो अभी तक अच्छा लग रहा है तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्रिप्शन बटन के साथ लगी घंटी को भी दबा दीजिए। तो आइए मेष राशि से शुरुआत करते हैं। मेष राशि वाले लोगों के लिए यह महीना कुछ सतर्कता की मांग कर रहा है। आपके सातवें घर में त्रिग्रही योग बन रहा है, यानी सूर्य, मंगल और बुध आपके सातवें व्यापार व व्यवसाय व जीवन साथी के घर में इकट्ठा हो रहे हैं। जहां सूर्य नीच के रहेंगे, बुध आपके अकारक ग्रह हैं, तो किसी तरह का रोग और शत्रु आपको परेशान कर सकते हैं। कर्ज की भी समस्या आ सकती है। अचानक खर्चों में बढ़ोतरी से आपको पैसे उधार लेने की नौबत भी आ सकती है।
वहीं शुक्र देखिए अगर, तो आपकी राशि के स्वामी मंगल के मित्र तो नहीं है, लेकिन दोनों ही धन भावों के स्वामी होके आपके भाग्य से गोचर कर रहे हैं। तो शुक्र का गोचर आपको भाग्य से कुछ मदद ज़रूर दिलाएगा। 21 नवंबर को जब आपके भाग्य के स्वामी बृहस्पति भी कुंभ राशि से गोचर करने लगेंगे और वहाँ से अपनी नवी दृष्टि से स्त्री ग्रही योग को और लग्न के स्वामी मंगल जो उनके मित्र भी हैं उनको देखेंगे, तब स्थितियों में सुधार होगा। तो ऐसा कहा जा सकता है कि महीने के शुरू के 15-20 दिन थोड़ी स्थितियां चिंताजनक होती हुई दिख रही हैं, फिर भी शुक्र संभालता रहेगा आपकी स्थिति को। वहीं बृहस्पति का 11वें भाव से गोचर करना लाभ भाव से आपको पैसे के नए रास्ते खोलेगा। तो महीने का अंत जो आपका होगा वह इनकम के बढ़ने के साथ ही होगा। वृष लग्न के स्वामी शुक्र 8वें भाव से गोचर कर रहे हैं। रोग व समस्याओं के घर से अचानक कहीं की यात्रा बन सकती है। जिन्हें भी थायराइड की, स्किन की, पाचन तंत्र की समस्या है उन्हें सावधानी अधिक रखनी पड़ेगी। आपके छठे पाचन के भाव से, रोग के भाव से 3 ग्रह इकट्ठा गोचर कर रहे हैं, सूर्य, मंगल व बुध। सूर्य आपके चौथे परिवार सुख के घर के स्वामी हैं, बुध आपके पांचवें संतान विद्या के घर के स्वामी हैं और मंगल आपके 12वें रोग भाव के स्वामी हैं। उनका छठे भाव में बैठना 3 ग्रहों का बहुत अच्छा संकेत सेहत के लिए नहीं दे रहा है। आपको सावधानी विशेष रखनी पड़ेगी। हाँ, बृहस्पति जब कुछ सुधरेंगे तो आपको 21 नवंबर के बाद पैसे से जुड़ी हुई तो आपको समस्याएं जो कुछ चल भी रही होंगी वह दूर हो जाएंगी, लेकिन संतान को लेकर कुछ चिंता हो सकती है, संतान के स्वास्थ्य या संतान की शिक्षा को लेकर भी। तो वृष राशि के लोगों को इस पूरे महीने महादेव की आराधना करते रहनी चाहिए। मिथुन राशि के स्वामी बुध 21 नवंबर तक आपकी राशि से पांचवें भाव से यानी तुला राशि से गोचर कर रहे हैं। अपने मित्र की राशि से हैं, धन के स्वामी और धन की राशि यानी पांचवें भाव की तुला राशि से गोचर करना धन के लिए आपके लिए अच्छा है। उससे भी अच्छी बात यह होगी कि आपके कर्म भाव के स्वामी बृहस्पति और आपके सातवें व्यापार व जीवन साथी के घर के स्वामी बृहस्पति जो अभी आपकी राशि से आठवें भाव से यानी समस्याओं के घर से मकर राशि से गोचर कर रहे हैं, वह 21 नवंबर को उस राशि से निकलकर कुंभ राशि में चले जाएंगे जो आपके भाग्य में आती है। तो फिर आपको भाग्य से बहुत सहयोग मिलना शुरू हो जाएगा। तो मिथुन राशि वाले लोगों के लिए यह महीना नवंबर 2021 का परिवर्तन का महीना यानी टर्न अराउंड मंथ कहा जा सकता है। इस महीने से आपके नए जीवन की शुरुआत एक तरह से कही जा सकती है नए हाल फिलहाल के सालों में, यानी आगे के महीनों के लिए ऐसा निश्चित तौर पर कहा जा सकता है। शनि आपके अभी अच्छे गोचर कर रहे हैं।
आठवें भाव से हैं। जो लोग भी इंश्योरेंस सेक्टर में हैं या थर्ड पार्टी लाइजनिंग कॉन्ट्रैक्ट्स का काम करते हैं उनके लिए तो समय अच्छा है ही। जो लोग विदेश जाना चाहते हैं, राहु का गोचर बहुत अच्छा हो रहा है। वहीं गुरु का भी नवा गोचर आपको लंबी यात्रा, तीर्थ यात्रा पर भी भेज सकता है या लंबी दूरी की यात्राएं करने में आपको मदद देगा। तो एक तरह से मिथुन राशि वाले लोगों के लिए यह महीना अच्छा कहा जाएगा। कर्क राशि वाले लोगों के लिए अच्छी सूचना यह है कि आपके भाग्य के स्वामी बृहस्पति, जो आपकी राशि के स्वामी चंद्रमा के सबसे बड़े मित्र हैं, वह अपनी नीच राशि से इस महीने निकल जाएंगे 21 नवंबर को। हालांकि वह बहुत अच्छी स्थिति में तो नहीं जा रहे हैं, आठवें भाव से ही गोचर करेंगे, लेकिन नीच राशि से निकलना ही बहुत बड़ी राहत की बात हो जाएगी। आठवें भाव से बृहस्पति का गोचर जो लोग भी फाइनेंस के ऐसे सेक्टर्स में जुड़े हुए हैं जहां स्पेकुलेशन इन्वॉल्व है, जैसे इंश्योरेंस, फाइनेंस, शेयर मार्केट, किसी तरह का स्पेकुलेशन, वहाँ बहुत बढ़िया है। या जो लोग भी धार्मिक संस्थाओं से जुड़े हुए हैं उनके लिए भी बहुत अच्छा है। जो लोग आध्यात्मिक साधना लाभ करना चाहते हैं उनके लिए भी अच्छा है। तो बृहस्पति यहाँ कुछ अच्छे परिणाम आपको देगा, पहले से तो बेहतर देना शुरू कर देगा। जिन दिनों बृहस्पति का चंद्रमा से कोई संबंध होगा वह दिन आपके धन के लिए अच्छे होंगे। हालांकि चौथे भाव में सूर्य, मंगल, बुध का इकट्ठा होना सेहत पर किसी तरह का बुरा प्रभाव आपको दे सकता है। खास तौर पर जब जब चंद्रमा का गोचर आपका निगेटिव होगा या चंद्रमा नीच का होगा, तब मन में किसी तरह की चिंता भी हो सकती है। किसी तरह का नया घर या नई गाड़ी खरीदना चाहते हैं तो आपको अभी इसे पुट ऑफ कर देना चाहिए, कुछ समय के लिए इसे टाल देना चाहिए। कहीं ट्रांसफ़र हो सकता है या अचानक कहीं यात्रा पर जाने के योग बन सकते हैं। माता पिता की सेहत को लेकर भी सावधानी रखने की ज़रूरत है। लेकिन यह महीना आपका टर्न अराउंड महीना कहा जा सकता है कर्क राशि वाले लोगों के लिए। सिंह राशि वाले लोगों के लिए अच्छा कहा जा सकता है कि उनकी राशि से पांचवें भाव के स्वामी बृहस्पति, जो आपकी राशि के स्वामी सूर्य के मित्र भी हैं, अपनी नीच राशि से निकल जाएंगे इस महीने और आपकी राशि से केंद्र स्थान में यानी सप्तम भाव से गोचर करेंगे। वहां से जब राशि को देखेंगे तो आप में नई ऊर्जा का संचार करेंगे। हालांकि इस महीने आपकी राशि के स्वामी अपनी नीच राशि में जा रहे हैं, राशि के स्वामी आपके तीसरे भाव में जा रहे हैं। सूर्य, मंगल और बुध तीन तीन ग्रहों का तीसरे भाव में गोचर करना आप में ऊर्जा और हिम्मत तो नहीं भरेगा, लेकिन कार्यस्थल पर नई चुनौतियां भी देगा। कहीं अचानक की यात्रा भी हो सकती है। जो लोग भी कम्युनिकेशन इंडस्ट्री से जुड़े हुए हैं, किसी तरह का मीडिया, जर्नलिज्म, प्राइवेट काम करते हैं, जैसे कि कंसल्टेंसी का, एडवाइजरी का, उनके लिए अच्छा समय आता हुआ दिख रहा है। शनि की 10वीं दृष्टि से सूर्य का नीच भंग भी हो रहा है, तो कुछ आपको मेहनत करने पर कुछ नए असाइनमेंट्स मिल सकते हैं। जो लोग थर्ड पार्टी कॉन्ट्रैक्ट लेते हैं उनके लिए अच्छा समय है। थोड़ा प्रयास करेंगे तो उनको नए काम और नए असाइनमेंट ज़रूर मिल जाएंगे। सिंह राशि वाले लोगों के लिए भी यह महीना अच्छा कहा जा सकता है।
कन्या राशि के लिए आपकी राशि के स्वामी बुध महीने के शुरू के 21 दिनों तक राशि से दूसरे गोचर करेंगे, उसके बाद तीसरे भाव में वृश्चिक राशि में चले जाएंगे। आपके लिए बुध का गोचर अच्छा रहेगा। दूसरा और तीसरा बुध का गोचर अच्छा माना जाता है। दूसरे भाव में सूर्य, मंगल व बुध तीन ग्रह इकट्ठा होंगे। इसमें दो गर्म ग्रह हैं, तो आपकी वाणी पर कुछ बुरा प्रभाव आ सकता है या आप में कुछ लोगों को हर्ट करने की ऐसी स्पीच आ सकती है, उसे आप कृपया कंट्रोल करके रखें, नहीं तो आपसी रिश्ते आपके बिगड़ सकते हैं। ख़ास तौर पर पारिवारिक मनमुटाव हो सकता है। बुध जब तक वहाँ रहेंगे तब तक वह स्थितियों को कंट्रोल करेंगे 21 नवंबर तक। 21 तारीख के बाद बृहस्पति आपकी राशि से छठे भाव से गोचर कर रहे हैं। छठा गोचर अच्छा नहीं माना जाता है बृहस्पति का, रोग वृद्धि शत्रु वृद्धि भी कर देते हैं बृहस्पति, लेकिन उनकी नवी दृष्टि आपके दूसरे भाव पे पड़ रही है तो धन के लिए अच्छा होगा। या जो भी सूर्य या मंगल का जो बुरा प्रभाव आ रहा है आपके परिवार पे, उस पर बृहस्पति कुछ लगाम लगाएंगे। शनि का आपका पांचवा गोचर हो रहा है, तीसरी दृष्टि से शनि आपके सातवें भाव को देख रहे हैं, तो पारिवारिक जीवन में आपको मनमुटाव यहाँ से भी होता हुआ दिख रहा है। खासतौर पर जीवन साथी से किसी तरह का मतभेद हो सकता है, क्योंकि आपकी राशि से शनि और मंगल का गोचर दोनों परिवार के भावों को प्रभावित कर रहा है, बहुत अच्छा नहीं माना जा सकता है। तो काम धंधे के लिए तो बुरा समय नहीं है, लेकिन आपसी संबंधों को सहेज कर रखना और चलना है, यह इस महीने की आपकी प्राथमिकता होनी चाहिए। तुला राशि वाले लोगों के लिए उनकी राशि के स्वामी तीसरे भाव से गोचर कर रहे हैं, छोटी यात्रा पर जाने के योग दिखते हैं। वहीं बृहस्पति भी इस महीने आपके पांचवें भाव में आ जाएंगे 21 नवंबर को। वहाँ से वह पांचवी दृष्टि से आपके धर्म के भाव को देख रहे हैं और राशि को भी देख रहे हैं, यानी कहीं तीर्थ यात्रा पर जाने के प्रबल योग बनते हैं आपके इस महीने। अच्छा है, ख़ास तौर पर बृहस्पति की दृष्टि आ रही है और शुक्र की भी दृष्टि आ रही है, तो कहीं ऐसी यात्रा जो विष्णु का स्थान हो, लक्ष्मी का स्थान हो, पराम्बा का स्थान हो, तो ऐसी तीर्थ यात्रा पर जाने से आपका कल्याण होगा। यह तुला राशि वाले लोगों के लिए इस महीने का संदेश है। अगर आप कहीं तीर्थ यात्रा पर नहीं भी जा सकते हैं तो आपको किसी मंदिर में ज़रूर जाना चाहिए। यह आपके बृहस्पति और शुक्र को एक्टिवेट कर देगा, इस महीने को अच्छा बना देगा। देखिए, आपके राशि से 11वें भाव के स्वामी सूर्य और 12वें भाव के स्वामी बुध मिलकर इकट्ठा हो रहे हैं आपके शरीर पर, यानी आपकी राशि पर, आपके मन पर। तो कहीं ना कहीं पैसे खर्च होंगे और भाग दौड़ से आपको कुछ चिंता शरीर में ज़रूर बनी रहेगी, लेकिन बाकी काम के लिए अच्छा है क्योंकि बृहस्पति आपके पांचवें भाव में बैठकर सीधे 11वें भाव को देख रहे हैं। 11वां भाव हमारे मित्र वर्ग का होता है, आय का होता है। बृहस्पति इन्फ्लुएंस को दिखाता है। तो जो लोग भी किसी तरह के इन्फ्लुएंस से जुड़ा हुआ काम करते हैं, सोशल इन्फ्लुएंसर हैं या किसी की मदद से अपना व्यापार करते हैं, किसी बड़े व्यक्ति के साथ मिलकर जुड़ते हैं, उनके लिए यह बृहस्पति का गोचर बहुत अच्छा होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो तुला राशि वाले लोगों के लिए महीना अच्छा दिखेगा। वृश्चिक राशि वाले लोगों के लिए उनकी राशि के स्वामी राशि से 12वें व्यय भाव से गोचर कर रहे हैं। व्यय व विदेश दोनों। सेहत के लिए भी आपको सावधान रहना पड़ेगा क्योंकि राशि स्वामी का 12वें बीमारी के घर से गोचर करना आपको बीमारियों पर खर्च होता हुआ दिखाता है। लेकिन यहाँ अच्छी बात यह है कि आपकी राशि से 10वें और 11वें भाव के मालिक यानी सूर्य व बुध भी 12वें भाव में गोचर कर रहे हैं। अब किन के लिए अच्छा है? जो लोग भी विदेश जाना चाहते हैं, किसी विदेशी कंपनी से जुड़ा हुआ व्यापार करते हैं, उनके लिए तो अच्छा है। लेकिन जो लोग ऐसे काम नहीं करते, इंपोर्ट एक्सपोर्ट के काम से जुड़े हुए नहीं है यानी किसी मल्टीनेशनल कॉरपोरेशन में काम नहीं करते नौकरी, तो फिर उनको अपनी नौकरी को लेकर विशेष तौर पर सतर्क रहना पड़ेगा। खास तौर पर महीने के शुरुआत के 20 दिन आपको अचानक जॉब प्लेस पर कुछ हलचल हो सकती है जो शायद आपके मन के मुताबिक न हो। खर्च आपके बढ़ सकते हैं। इनकम के घर का स्वामी बुध आपके 12वें भाव खर्च के घर में जा रहा है। जो लोग विदेश जाना चाहते हैं उनके लिए बहुत अच्छा समय है। बृहस्पति का अपनी नीच राशि से निकल जाना आपके लिए सबसे अच्छी घटना होगी क्योंकि बृहस्पति आपकी राशि के स्वामी मंगल के मित्र हैं, दूसरे और पांचवें दोनों लक्ष्मी भाव के स्वामी हैं, परिवार और संतान को दिखाते हैं। चौथे भाव से बृहस्पति का गोचर हमेशा अच्छा माना जाता है। चौथे भाव से वह आपकी राशि के स्वामी मंगल पर भी नवी दृष्टि डालेंगे तो 21 नवंबर से पूरा प्रोटेक्शन आ जाएगा। तो 21 नवंबर के बाद चीज़ें आपकी बहुत कंट्रोल में आ जाएंगी। कार्यस्थल पर भी बृहस्पति आपका बचाव करते रहेंगे। तो महीना वृश्चिक राशि वाले लोगों के लिए मिला जुला है, लेकिन 21 नवंबर के बाद आप पॉजिटिविटी की काफ़ी उम्मीद रखनी चाहिए। धनु राशि वाले लोगों के लिए यह महीना बहुत अच्छा होने वाला है। देखिए, एक तो आपकी राशि अब धीरे धीरे शनि की साढ़े साती से मुक्ति की दिशा में कदम बढ़ा रही है। अब कुछ 4-5 महीने बच गए हैं। ऊपर से राशि के स्वामी बृहस्पति जो अभी नीच राशि में चल रहे हैं, वह अभी 21 नवंबर को अपनी नीच राशि से निकलकर कुंभ राशि में चले जाएंगे। तो शनि दूसरे भाव में होंगे और बृहस्पति तीसरे भाव में। अच्छा योग बनता है, इसे एक मालिका योग कहते हैं। यानी दूसरे और तीसरे भाव में अगर स्वग्रही या अपने अच्छी राशियों में बैठे हुए ग्रह हैं तो वह मालिका यानी माला नाम का योग बनाते हैं। अब शनि दूसरे भाव में अपनी राशि में बैठे हुए हैं और बृहस्पति तीसरे भाव में कुंभ राशि में, जो लगभग उनकी कर्क जैसी उच्च राशि मानी जाती है, वैसा फल दे रहे हैं। तो अच्छा योग बनता है। आपकी राशि से 11वें भाव में, आय भाव में सूर्य बुध मंगल तीनों इकट्ठा होंगे। सूर्य तो आपके हैं ही भाग्य के स्वामी, भाग्य के स्वामी नीच में जा रहे हैं, लेकिन उन पर शनि की दृष्टि से नीच भंग भी होता रहेगा। कर्म स्थान के स्वामी भी इनकम के घर में जा रहे हैं, तो बड़ा अच्छा समय है। खास तौर पर जो लोग भी टेक्नोलॉजी के फील्ड्स में काम करते हैं या उससे जुड़ा हुआ व्यापार व्यवसाय करते हैं, नौकरी करते हैं, उनके लिए बहुत अच्छा समय है। धन की वृद्धि होगी क्योंकि आपकी इनकम के घर में 3 ग्रह इकट्ठा हो रहे हैं और उस पर भी धन के स्वामी और आपकी राशि के स्वामी बृहस्पति की नमी दृष्टि का जाना, तो आपके लिए धन के रास्ते 20-21 नवंबर से खुलते हुए अच्छे दिखाई दे रहे हैं। तो ऐसा कहा जा सकता है कि धनु राशि वाले लोगों के लिए यह अब टर्न अराउंड मंथ हो गया, परिवर्तन का समय शुरू हो चुका है। आपका काल का पहिया अब घूमने लगा है आप लोगों के लिए। मकर राशि वाले लोगों की शनि की साढ़े साती का दूसरा चरण चल रहा है। यहाँ अभी आपके सिर्फ दो ही ग्रह आपको मदद दे रहे हैं, शनि और मंगल। मंगल आपके चौथे भाव के स्वामी होकर 10वें भाव से चल रहे हैं, वहाँ उन्हें दिग्बल डायरेक्शनल स्ट्रेंथ मिलता है। काम के सिलसिले में आपको कहीं यात्रा करनी पड़ सकती है, घर का भी परिवर्तन हो सकता है, प्लेस ऑफ रेजिडेंस चेंज हो सकता है। बाकी आपके ग्रह अच्छा परिणाम नहीं दे रहे हैं इस महीने। लगभग देखिए, आपकी राशि से 8वें भाव के स्वामी सूर्य जो समस्याओं के स्वामी हैं और आपकी राशि के स्वामी शनि के बड़े शत्रु हैं, आपके कर्म स्थान पर बैठे हुए हैं नीच होकर। हालांकि नीच भंग हो रहा है लेकिन काम में बहुत उथल पुथल मचा रहे हैं। तो मंगल संभालने का प्रयास तो करेंगे, बुध भी वहां बैठे हुए हैं, लेकिन सूर्य आपके लिए अभी सबसे अधिक कष्टकारी परिणाम दे रहे हैं। आपकी शनि की साढ़े साती के बुरे प्रभावों में वृद्धि कर रहे हैं। पूरे महीने आपको भगवान शिव की और सूर्य नारायण की उपासना करती रहनी चाहिए, तभी आपको यह महीना शांति से कट पाएगा। नहीं तो शनि की साढ़े साती अभी आपके पैसे भी खर्च कराएगी और आपको कार्य क्षेत्र पर भी तकलीफ देगी। ईश्वर की आराधना करते रहनी है। कुंभ राशि वाले लोगों के लिए एक ग्रह जो उनके सबसे बड़े सहयोगी बनकर आ रहे हैं वह है बृहस्पति। आपके लिए बृहस्पति आपके दूसरे और 11वें दोनों धन भाव के स्वामी हैं। आप लोगों की साढ़े साती चल रही है, उसकी वजह से धन की समस्या, काम की समस्या तो उत्पन्न हो ही रही है। बृहस्पति जो धन के मालिक थे, अभी तक नीच राशि में 12वें भाव में थे, धन का खर्च बढ़ा ही रहे थे, पैसे आ नहीं रहे थे, खर्च बढ़ता चला जा रहा था। साढ़े साती के प्रभाव और बृहस्पति के नीच होने के कारण दोनों।
अब बृहस्पति आपकी राशि से ऊपर से गोचर कर रहे हैं। महर्षि पराशर कहते हैं, किम कुर्वन्ति ग्रहे सर्वा यस्य केंद्रीय बृहस्पति। सारे बुरे ग्रह मिलकर भी उसका क्या बिगाड़ सकते हैं जिस व्यक्ति का बृहस्पति केंद्र में हो। तो आपके बृहस्पति अभी आपकी राशि के ऊपर आ चुके हैं। यहाँ से वह पांचवें भाव को देखेंगे, सातवें भाव को और नवें भाव को, तो संतान को संरक्षण देंगे, आपके जीवन साथी को भी रक्षा करेंगे और आपके धर्म में, भाग्य में वृद्धि करेंगे। बॉसेज से जो आपके टकराव हो रहे थे उनमें भी अभी आपको रिलीफ मिलेगा। पैसे की समस्या जो चल रही थी उसमें भी आपको रिलीफ मिलेगा। शनि अभी आपके बहुत मददगार नहीं है, लेकिन बृहस्पति का गोचर आपके लिए अच्छा हो रहा है। मीन राशि वाले लोगों के लिए बृहस्पति जो उनकी राशि के स्वामी हैं, इस महीने अपनी नीच राशि से निकलकर कुंभ राशि में चले जाएंगे। हालांकि कुंभ राशि आपकी राशि से 12वें स्थान में है, तो बहुत अच्छा गोचर तो नहीं है, लेकिन नीच राशि से निकलना भी राहत की बात है। वहीं अगर राशि के स्वामी 12वें भाव से गोचर करते हैं तो जो लोग भी विदेश यात्रा के लिए प्रयास कर रहे होते हैं या जिनका इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम होता है, विदेश से जुड़ा हुआ कोई व्यापार होता है, उनके लिए भी अच्छा होता है। राशि के 8वें भाव में 3 ग्रह इकट्ठा हो रहे हैं, सूर्य, मंगल, बुध। 8वां भाव भी विदेश को बताता है। अचानक धन लाभ या धन हानि दोनों को दिखाता है, तो आपको सतर्क रहना चाहिए। इस महीने आपके खर्चे अचानक के होंगे जो बढ़ जाएंगे। सेहत पर कुछ खर्च होने का योग दिखता है। ससुराल पक्ष में कुछ अचानक की तकलीफ आ सकती है, उससे भी आपको बचना चाहिए। साथ में यह भी देखिए कि अब आपकी राशि धीरे धीरे शनि की साढ़े साती की तरफ भी बढ़ रही है, तो आपको शनि की साढ़े साती से बचने का उपाय अभी से ही शुरू कर देना चाहिए। ईश्वर की आराधना, अपने स्वभाव में, अपनी रूटीन में, डिसिप्लिन में चेंज, पॉजिटिव चेंज, यह सब ले आना पड़ेगा। अब मीन राशि के लिए समय कुछ कठिन और कष्टकर आगे के महीने होते हुए भी दिख रहे हैं। फिलहाल कोई बहुत बड़ी समस्या नहीं है, लेकिन आपको भगवान शिव की आराधना करते रहनी बहुत ज़रूरी है। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया इसे सब्सक्राइब कर दें। ईश्वर हम सबका कल्याण करें। हरिओम।